Hello friends, myself Shabbir Hussain and you are watching Physio Talk. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं arterial blood gas के बारे में, जिसको हम ABG test के नाम से भी जानते हैं। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि arterial blood gas में कौन कौन सी गैसेस को नापा जाता है, साथ ही बताएंगे कि ये टेस्ट हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है और किन किन कंडीशन में ये टेस्ट करवाने के लिए डॉक्टर आपको कहेंगे, और साथ ही आपको बताएंगे कि arterial blood gas के लिए जो टेस्ट होता है उसमें ब्लड कहाँ से लिया जाता है। तो इस वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो arterial blood gas, जैसे कि आप नाम से ही जान पा रहे हैं, arterial blood gas यानी कि हमारी जो आर्टरीज़ में जो ब्लड होता है उसको इस टेस्ट में हम नापते हैं। इस टेस्ट का पर्पस क्या होता है? इस टेस्ट को हम करते हैं हमारे लंग फंक्शन को पता करने के लिए कि जो हमारे लंग्स हैं वो अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो इस टेस्ट में बेसिकली पता क्या चलता है? इस टेस्ट में पता ये चलता है कि जो हमारे लंग्स हैं वो हमारे ब्लड से जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको निकाल पा रहा है या नहीं निकाल पा रहा, और जो हमारा लंग्स है वो हमारे ब्लड के अंदर ऑक्सीजन अच्छे तरीके से सप्लाई कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा। ये पता हमें इस टेस्ट से लगता है। इस टेस्ट में हम नापते क्या हैं? इस टेस्ट में हम मेज़र करते हैं pH को, पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन को, आपका ऑक्सीजन का सैचुरेशन लेवल, साथ ही आपके बाइकार्बोनेट्स को हम पता करते हैं। तो इस टेस्ट की जो नॉर्मल वैल्यू की मैं बात करूं तो pH जो हमारी बॉडी में नॉर्मल होता है वो होता है 7.35 से 7.45 के बीच में। मैं आपके बाइकार्बोनेट लेवल की बात करूं तो 22 से 28 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर के बीच में हमारा बाइकार्बोनेट लेवल होता है। Partial pressure of carbon dioxide की मैं बात करूं तो 35 से 45 के mm ऑफ Hg के बीच में हमारा कार्बन डाइऑक्साइड लेता है। और ऑक्सीजन सैचुरेशन लेवल की बात करूं तो 94% से लेकर के 100% के बीच में हमारा ये लेवल रहता है। नॉर्मल जो arterial blood gas की जो वैल्यू है वो मैंने आपको अभी बताई कि pH हमारी बॉडी में कितना होना चाहिए, बाइकार्बोनेट्स कितने होने चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड का जो पार्शियल प्रेशर है वो कितना होना चाहिए और ऑक्सीजन का सैचुरेशन प्रेशर कितना होना चाहिए। अब बात करते हैं कि इस टेस्ट से पता क्या चलेगा। देखिए, एसिड बेस इम्बैलेंस जो होता है हमारी बॉडी में, उससे रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स और किडनी डिसऑर्डर्स और मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स हो सकते हैं। तो एसिड बेस के इम्बैलेंस को पता करने के लिए हम ये टेस्ट करते हैं। साथ ही अगर जैसे आपकी बॉडी में pH 7.35 से 7.45, जो कि हम नॉर्मल वैल्यू है हमारे pH की, अगर 7.35 से कम हुआ pH आपकी बॉडी में तो आपको रेस्पिरेटरी एसिडोसिस हो सकता है। एसिडोसिस मतलब एसिड की मात्रा हमारी बॉडी में बढ़ गई है, जिससे क्या हो सकता है आपकी ब्रीदिंग जो है वो शार्प हो जाएगी, आपको फटीग लगेगा, आपको थकान महसूस होगी, आपको हेडेक होगा। इसी तरीके से अगर आपकी बॉडी में 7.45 से ज़्यादा pH हो जाए यानी कि आपका जो बेस है वो बढ़ जाए आपकी बॉडी में, तो जिसको हम बोलते हैं एल्कलोसिस। आपने कई बार सुना होगा रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस। तो एल्कलोसिस जब होता है मतलब हमारा पीएच है वो बढ़ गया है, 7.45 से ज़्यादा है, तो उस केस में भी आपको अलग अलग चेंजेस देखने को मिलेंगे। आपकी हार्ट रेट बढ़ जाएगी, आपको सीजर्स आ सकते हैं, तो ये सब चीज़ें आपको देखने को मिल सकती है। तो इस टेस्ट का बेसिकली ये फंक्शन होता है कि जो हमारी बॉडी के अंदर हमारा जो लंग फंक्शन है वो अच्छे से तरीके से काम कर रहा है या नहीं कर रहा, उसको पता करने के लिए हम arterial blood gas करते हैं, ABG test करते हैं। अब बात करते हैं कि जो पेशेंट ऑक्सीजन थेरेपीज़ पे होते हैं तो उन कंडीशन में भी ये टेस्ट आपके डॉक्टर करवाने को कर सकते हैं, ताकि उन ऑक्सीजन थेरेपीज़ जो आपको मिल रही है उनकी इफेक्टिवनेस को पता करने के लिए, जैसे पेशेंट वेंटिलेटर पर है या बाईपेप पर है या सीपेप पर है या ऑक्सीजन पर है पेशेंट, तो उस कंडीशन में उस थेरेपीज़ की इफेक्टिवनेस को पता करने के लिए भी डॉक्टर आपको arterial blood gas करवाने के लिए बोल सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसमें ब्लड कहाँ से लिया जाता है। इसमें ब्लड हमारी आर्टरी से लिया जाता है, जिसमें मोस्ट कॉमन है रेडियल आर्टरी, ब्रेकियल आर्टरी और फीमोरल आर्टरी। तो मोस्ट जो कॉमन है वो है रेडियल आर्टरी, क्योंकि ये एनाटॉमिकली सुपरफिशियल होती है। तो रेडियल आर्टरी में से आपके डॉक्टर arterial blood gas का जो सैंपल होता है वो लेने की कोशिश करते हैं, और अगर रेडियल में से ना ले पाएँ तो वो ब्रेकियल और फीमोरल आर्टरी को भी चूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने आपको बताया कि ABG क्या होता है, arterial blood gas test में कौन कौन सी गैसेस को मापा जाता है और क्या उनकी नॉर्मल वैल्यूज़ होती है। साथ ही आपको बताया कि इस टेस्ट करने का पर्पस क्या होता है। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching Physio Talk.